हुकूमत पर साधा निशाना का हालात को साजगार करार देकर असम्बली इंतखाबात न कराना समझ से बाहर। बांडीपोरा में गैर हाजिर तिबी और नीम तिबी अमले के खिलाफ कार्रवाई, पांच डॉक्टर मुअत्तल, पंद्रह नीम तिबी अमले को वजह बताओ नोटिस जारी। और नाकस और जाली खाद अद्वियात से बाग मालिकान को करोड़ रुपयों का नुकसान होने का अंदेशा, हुकूमत और मुतलका महकमे पर नकली अद्वियात के कारोबार करने वालों को खुली छूट देने का इल्जाम। और अब पेश हैं खबरों की तफसील। पार्लियामेंट के बजट सेशन 2023 के दूसरे मरहले के पांचवें दिन हंगामे के बायस लोकसभा और राज्यसभा की कार्रवाई 20 मार्च तक मुलतवी कर दी गई। बीजेपी के अरकान पार्लियामेंट मुसलसल राहुल गांधी से माफी मांगने की अपील कर रहे। दूसरा मरहला तेरह तारीख को शुरू हुआ था, लेकिन गुज़िश्ता चार दिनों से मुसलसल हंगामा आराई के बायस पार्लियामेंट के दोनों ऐवानों को मुलतवी किया जा रहा है। भारतीय जनता पार्टी मुसलसल कांग्रेस लीडर राहुल गांधी के लंदन में भारत में जमहूरियत के हवाले से दिए गए बयान पर माफी मांगने का मुतालबा कर रही है। बीजेपी के अरकान असम्बली इस सिलसिले में ऐवान की कार्रवाई नहीं चलने दे रहे हैं। ताहम राहुल गांधी ने गुज़िश्ता रोज कहा कि उन्होंने लोकसभा स्पीकर से मुलाकात की और लोकसभा में अपनी बात पेश करने के लिए वक्त मांगा है। उधर कांग्रेस और दीगर अपोजिशन पार्टियां अडानी ग्रुप पर हिंडनबर्ग की रिपोर्ट की तहकीकात के लिए जेपीएससी की मुतालबे पर दोनों ऐवानों में मुसलसल हंगामा आराई कर रहे हैं। इसके अलावा अपोजिशन जमातों का एक ग्रुप भी हुकूमत पर मरकजी तफ्तीशी एजेंसियों के गलत इस्तेमाल का इल्जाम लगा रहा है, जिसकी वजह से ऐवान की कार्रवाई में खलल पड़ा। ऐवान में आज भी वक्फा सिफर और वक्फा सवालात न हो सके।
हाउस हाउस ऑर्डर में आएगा, माननीय सदस्य सबको मौका देंगे, लेकिन हाउस ऑर्डर में आना चाहिए। आप नहीं चलाना चाहते। सदन की कार्रवाई सोमवार दिनांक 20 मार्च 2023 को 11 बजे तक के लिए स्थगित की जाती है।
The House stands adjourned to meet at 1100 hours on Monday, 20th March 2020.
दोनों ऐवानों की कार्रवाई बीस मार्च तक मुलतवी होने के बाद अपोजिशन लीडरों ने पार्लियामेंट हाउस में गांधी मुजस्समा के सामने एहतजाज किया। दिल्ली में अपोजिशन लीडरों ने पार्लियामेंट में गांधी के मुजस्समे के सामने एहतजाज करते हुए अडानी केस की जेपीसी जांच का मुतालबा किया। कांग्रेस एमपी और यूपीए की चेयरपर्सन सोनिया गांधी, राहुल गांधी और कांग्रेस सदर मल्लिकार्जुन खड़गे भी एहतजाज में शामिल हुए थे। इससे कबल बीजेपी सदर जेपी नड्डा ने इल्जाम लगाया कि राहुल गांधी हिंदुस्तान के खिलाफ काम करने वालों के साथ है और उन्होंने हिंदुस्तान के अंदरूनी मामलात में बैरूनी ताकतों से मुदाखलत का मुतालबा करने पर माफी मांगनी होगी।
रियासत बिहार के जिला कटिहार में एक कश्मीरी नौजवान को पुलिस ने हिरासत में लिया है। गुज़िश्ता रात नौजवान को नगर थाना पुलिस ने मामूल के गश्त के दौरान हिरासत में लिया था और अब इसे खुफिया इदारों के हवाले कर दिया गया है। नौजवान की शनाख्त नासिर वाजा के बतौर हुई है। पुलिस का कहना है कि सिटी थाने की पुलिस रात एक बजे गश्त के लिए निकली तो पुलिस की नजर एक नौजवान पर पड़ी जो सड़क पर घूम रहा था। उसने अपनी पीठ पर एक बैग उठाया हुआ था और इसमें कुछ सामान था। पुलिस टीम ने इसे रुकने को कहा, लेकिन नौजवान हिंदी नहीं समझता था। कश्मीरी नौजवान आधी रात को सड़क पर क्यों घूम रहा था, इसकी कोई ठोस वजह न मिलने के बाद पुलिस ने इसे हिरासत में लिया है। इब्तिदाई पूछताछ के दौरान नौजवान पुलिस को अपनी सही शनाख्त भी नहीं बता सका, जिसके बाद गैर मुल्की होने का मामला सामने आया तो फौरन इस मामले को इतला खुफिया इदारों को दी गई है। पुलिस का मजीद कहना है कि गिरफ्तार शख्स ने इंकशाफ किया कि उसकी शादी भारत से बाहर एक लड़की से हुई थी और वो इसके साथ रहता था, लेकिन उसने कहा कि वो वहां वापस नहीं जा सकता क्योंकि उसका पासपोर्ट रिन्यू नहीं हुआ है। पीपल्स कॉन्फ्रेंस के लीडर सैयद बशारत बुखारी ने मरकजी सरकार पर तनकीद करते हुए कहा कि एक तरफ हुकूमत Jammu Kashmir में हालात साजगार होने की दावे कर रही हैं तो दूसरी तरफ असम्बली इंतखाबात के लिए हालात को नासाजगार करार दे रही हैं, जो Jammu Kashmir की आवाम के लिए बदकिस्मती और समझ से बालातर है।
इलेक्शन तो पाँच साल हो गए शायद मेरे हिसाब से, पांचवा साल चल रहा है और ये बदकिस्मती है जमहूरी अमल की, जमहूरियत की बदकिस्मती है, डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ की बदकिस्मती है कि अगर आप खामखा इलेक्शन नहीं करेंगे और आप कहना क्या चाहते हैं इलेक्शन न करवाने से। जो ही आपसे ये कहा जाता है कि Jammu और Kashmir में हालात कैसे हैं, इक्तिसादियात कैसे हैं, नज्म नस्क कैसा चल रहा है, आप कहते हैं जनाब कभी ऐसा नहीं था। और कभी कभी हमें ऐसा भी लगता है कि टूरिस्ट पहली बार Kashmir आया, कभी कभी ऐसा हमें ऐसा लगता है कि गुलमर्ग शायद अभी बना है, शायद डल अभी बना है, शायद पहलगाम भी इन्होंने बनाया। इस तरह की बातें करते हैं कि लगता है कि सब कुछ पहली बार हो रहा है और कहते हैं सब कुछ ठीक ठाक है। जब इलेक्शन की बारी आती है तो कोई ना कोई ऐसी बात कहते हैं कि जनाब इलेक्शन के लिए अभी माहौल नहीं है। तो माहौल कैसे अच्छा है जब आप लोगों को अपने हक रायदही का मौका नहीं फराहम करेंगे। अगर हालात उस तरह के नहीं है तो फिर हालात ठीक कैसे हैं, यह हमारी समझ से बाहर है। हालांकि इन्होंने पार्लियामेंट के ऐवान में कहा था अमित शाह जी ने कि हम करेंगे, ये उन पर फर्ज आयद होता है कि जो उन्होंने बात पार्लियामेंट के ऐवान में की उसको पूरा करें।
नाज़रीन, खबरनामा जारी रहेगा। यहाँ पे छोटा सा तिजारती वक्फा।